तो आज हम अपने लड़ू कोपाल का मेक ओवर कर रहे हैं उनका कलर भी इस तरह गोल्डन कलर है तो हम इसे ब्लैक कर देंगे कहना मेरा बहुत गिनों से मन कर रहा था कि लड़ू को ब्लैक कलर कर दूँ मुझे बहुत सुन्दर लगते हैं ब्लैक कलर के लड्डू गोपाल तो अगर आप सब का भी मन हो कि हमें अपने लड्डू गोपाल का मेक ओवर करना है तो आप ये वीडियो प्लीज पूरी देखिएगा मैं आपको अच्छे से दिखाऊंगी कि मैंने कैसे काम काम से कलर यूज की है अभी बताती हूँ तो मैंने ये चार कलर लिये हैं मैं इनसे पूरा मेक ओवर करने वाली हो लड्डू गोपाल का येलो ब्लैक वाइट रैड और ये पेंट ब्रश है और ये टूथ पिकली है मैंने कोई डॉट्स वगएरा बनाने हो उसके लिए चीक है तो अब हम एक ओवर स्टार्ट करते हैं ये एक्रिलिक कलर्स हैं इनसे कलर जल्दी उतरेगा नहीं लड्डू गोपाल का हमने पहले भी किये थे काफी संदर लग रहे थे तो मैंने सोचा कि दुबारे से कलर करूँ जैसरी राधिक्रिष्णा कैसे हैं आप लोग बहुत दिन हो गया ढंक से आप लोगों से रूब रूब नहीं हो पा रही हूँ लाइप भी नहीं आ पा रही हूँ तो उसके लिए सोरी थोड़ा सबीजी हो गे थी इस वज़़े से वीडियो नहीं बना बारी हूँ और अभी आपको दिखाते हैं कि ओशिला क्या करे यह रही है यह देखिए ऐसुरिया करे यह काना जी को तयार आज उनका मेक ओवर नहीं हो रहा है बहुत ही ज़ादा सुंदर लगते हैं एक बार पहले भी हमने किया था जन्माज टीम पर तब बहुत जादा सुंदर लग आज इसके पताने क्या मन में आ गई फिर से कह रही है कि मेकवर करना है तो फिर से कर रही है वैसे में आप बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं उसे भी सुंदर लगते हैं यहलो पे वाइट कलर दिखाई नहीं दे रहा है और मेरी बेटलो चरनी भी बहुत अच्छे से चल रही है और क्रिस अभी कुछ काम कर क्या है बाहर का जैस्थ्री रादे गृष्णा सभी को मिलेगे थोड़ी दिर बाद जब ऐसुर्या के लड्डू गॉपाल हो चाहिए रही पता ना नहीं अभी सर्प्राइज है चलो चाहर कर लिए और जब ऐसुर्या के लड्डू गॉपाल नहीं मतलब लड्डू गॉपाल सब रेडी हो जाएंगे तब हम आप लोगों को दिखाते हैं कि वह कैसे लग रहे हैं और आप लोग भी हमें कमेंट करते हैं कि लड्डू कैसे लग रहे हैं लड्डू गॉपाल का मेक ओवर हो चुका है तो मैं अब भी आपको दिखाती हूं कि वह कैसे लग रहे हैं तो यह देखिए आप लोग प्लीज कमेंट में जरूर बताइएगा कि लड्डू गॉपाल कैसे लग रहे थे आपके लड्डू और भी प्लाइट कर देखिए लड्डू गॉपाल के लड्डू पाई बहत जादा पसंदें आप इसी को अधिशा कॉर्ड़ कर से लड्डू गॉपाल कर दोएगा